हेलो दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है how many months are there in three years कितने मंथ होंगे थ्री ईयर में? पहले हमें इसके लिए हमें पता होना चाहिए वन ईयर में कितने मंथ होते तो हमें पता लगा है थ्री ईयर में कितने मंथ होते हैं। भाई मंथ आप जानते हो, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल क्या होता है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून कितने होते हैं? तो हमें मालूम है वन ईयर में, वन ईयर्स में कितने मंथ होते हैं? अगर हम गिनेंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, कितने हो जाते हैं? ट्वेल्व मंथ। कितने हो जाते हैं? ट्वेल्व मंथ। अगर वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होते तो थ्री थ्री ईयर में कितने होंगे भाई? अब हमें पता लग गया वन ईयर में कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व मंथ होते तो थ्री ईयर में कितने होंगे भाई? वन में ट्वेल्व होंगे, पहले ईयर में ट्वेल्व, दूसरे ईयर में भी ट्वेल्व, तीसरे में भी ट्वेल्व। तो हम क्या करेंगे, सिंपली ट्वेल्व इंटू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ट्वेल्व इंटू थ्री, क्योंकि वन ईयर में कितने ट्वेल्व होते और थ्री ईयर का निकालना है तो ट्वेल्व इंटू थ्री, तो थ्री ईयर में कितने मंथ हो जाएंगे, three year equal to twelve three से कितना, थर्टी सिक्स मंथ। कितने मंथ हो जाएंगे, थर्टी सिक्स मंथ। देखो वन ईयर में ट्वेल्व मंथ, टू ईयर में ट्वेंटी फोर और थ्री ईयर में थर्टी सिक्स। तो हमें पता लग गया थ्री ईयर में कितने मंथ होंगे, थर्टी सिक्स। ओके।